सेर्च टीटीपो अन यूट्यूब नई पट्रियों को चेक करने के लिए टीटीपो लंबी यात्रा पर निकल गया नदी के पार उंचे पहाड़ों को पार करने के बाद जब टीटीपो घने रेगिस्तान से होकर अपनी मंजिल की तरफ जा रहा था वो रेद के एक सबर्दस तूफान में भज गया लंबा सफर भाग दो चोचु शहर में छोटी रेल गाड़ियां कठा हुई हैं टीटीपो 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 अ मिश्फयाइफ या से कुई बात हुइ नहीं जीनी अभी तक तो बात नहीं हुई क्यान बुर्स की कोई बुरी खबर अरे नहीं नहीं चिनतर की कोई बात नहीं है अन्याप्स ज्यादा के चुकी है तुम अपने-पने कमरे में चाहते प्स्DS जाओ जी से या कहती हो टीटी पो ठीक तो होगा ना उमीद तो यही है सभी को गुड़नाइट ठीक है बाई गुड़नाइट एरिक गुड़नाइट जीनी अब उमीद करता हूं कि टीटी पो ठीक होगा टीजल पोश आ गया तुमें तुम कौन हो हाई दोस्त मेरा नाम है जैनी जैनी हाई मैं हूँ टीटी पो लेकिन मैं यहां कैसे पहुंचा तुम्हें सच में कुछ याद नहीं है पता है तुम मुझे बेहोश मिले इस इलाके में रेट के तूफान आते रहते हैं और आज का तूफान तो बहुत ही इतना भी डर नहीं लगता मैं दूर दूर पहले देशों में सामान लेकर जाती हूं आम तौर पर मुझे पहुचने में कई कई दिन लग जाते हैं इसलिए मुझे रेट के तूफान की और बर्फ के तूफान की भी आदत है ये बताओ तुम कहां जा रहे हो मैं मैं पट्रियां टेस्ट करने निकला हूँ यहां पहली बार आया हूँ मिस्टर हब से बात करने की फिर से कोशिश करनी चाहिए जरूर मिस्टर हब मिस्टर हब कोई जवाब नहीं मिला रेट के तुफान की वज़ा से रेडियो खराब हो गया होगा चलो मेरे साथ आओ ठीक है ओ टीटी पो क्या बात है मुझे अपने चूचू टाउन के दोस्तों की बहुत याद आ रही है तो तुम उदास हो है ना अगर ऐसा है तो मेरे साथ गाओ चक चक चूचू चक चूचू फिरसे चक चक चूचू चोटी रेल चक चूचू चलो मिलके चक चूचू चूचू पट्री पर चक चूचू चूचू काई हम चक चूचू चूचू मस्ति करे चक चूचूचू सोर से गाए चक चूचू चूचू चक चक चुचु चक चुचु चक चुचु चक चुचु चक चुचु चक चुचु वाह मजा आ गया जैनी टिटीपो जब परिशान हो जाओ तो इसे गाना हाँ ऐसा ही करूँगा टिटीपो अब इस तरफ की पट्री पर चलते जाओ हाँ मुझे इस तरफ से जाना है यहां से हम अलग हो जाएंगे ओ बहुत बुरा लग रहा है सुनो जैनी किसी दिन चुचु चुचु टाउन आओगी ना ठीक है जरूर आओँगी जल्दी मिलेंगे हाँ जरूर मिलेंगे जैनी से अलग होने के बाद टिटीपो अपने रास्ते पर चल पड़ा है सफर बहुत लंबा था लेकिन शुक्र है वो ज्यादा परेशानी के बिना अपनी मन्जिल पर पहुँच गया टिटीपो टिटीपो उधर चूचू टाउन में सभी दोस्त अब भी टिटीपो के लिए परिशान थे हेलो दोस्तों हाई जीनी टिटीपो का पता चला नहीं आज भी कोई खबर नहीं मिली कहीं कुछ बुरा तो नहीं हुआ होगा उसके साथ मुझे विश्वास है वह सही होगा मैं भी यहीं उमीद करता हूँ अच्छा अब मैं जा रही हूँ चलो अब सोने का समय हो गया है ठ कि अच्छा थाइए थाक्ते फॉरा खाला थोड़ा रूख जाओ ओ जोटी रेलगाडी यह इलाका ड्रागन दादा का है बिना मेरी इजाज़त यहाने की हिम्मत कैसे हुई माफ करना मैं तू सिर्फ टेस्ट के लिए किसी और काम के लिए मुझे उससे क्या मैं तुम्हें यहां से तभी जाने दूँगा जब मेरे सवालों का जवाब दोगे तुम लेकिन अगर गलत जवाब दिया तो मैं तुम्हें जट से निगल जाओंगा समझ गए ना क्या ठीक है तो हमारी बात तैय हो गई है ना ठीक है तो मैं पहला सवाल पूछता हूँ बताओ दुनिया की सभी चीजों में से कमाल की कौन सी है, पता है? सबसे कमाल की चीज? ये तो मुझे नहीं पता. तुम्हें नहीं पता? ब्यान से सोचो, तुम्हारे सामने भी हो सकती है वो. हाँ, इसका जवाब है डीजिल, वो बहुत ही तमदार मालगाडी है. मजाग कर रहे हो मेरे साथ, एक छोटी सी चगाचा कमाल गाड़ी कमाल की कैसे हो सकती है? लेकिन टीजिल बहुत कमाल का है. गलत, इसका जवाब है मैं एक ड्रागन, क्योंकि मैं बहुत ताकतवर हो और उपरोड सकता हूँ, मैं सबसे कमाल का हूँ, और जा से तय हुआ था, अब तुम्हें निकलने का वक्त आ गया है. ठीची पाँ, ये तो बयानक सपना है. अगला देन शुरू हो चुका है, मैं काम पे जा रहा हूँ. ठीक है, बाई एरिक, अपनी यात्रा अच्छे से पूरी करना. मिस्टर हॉप! गुड मॉर्निंग डीजल. इस्टर हॉप, क्या आपको लगता है कि बयानक ड्राइगन ने टीटीपो को निकल दिया होगा? क्या? अरे डीजल, ड्राइगन नहीं हुआ करते हैं. नहीं होते, सच में. अगर वो होते तो भी टीटीपो को नहीं खाते हैं, ना? मुझे तो यहीं लगता है. मैं पता लगाता हूँ टीटीपो के बारे में. चिंता मत करो, काम पर जाओ. ठीक है, आपसे बाद में मिलता हूँ, सर. ध्यान से जाना. सब ही को टीटीपो की चिंता है. उमीद करता हूँ कि वो जल्दी और सुरक्षित वापस आ जाएगा. सुरज धीरे धीरे डूब रहा है. शुक्र है टीटीपो के चूचू टाउन वापस आ रहा है. मैं अब तक घर नहीं पहुंचा हूँ. मुझे दोस्तों की बहुत याद आ रही है. अगर ऐसा है तो मेरे साथ गाओ. ठीक है, काना गाता हूँ. चक चक चूचू, चक चक चूचू, चक चक चूचू, चक चक चूचू, छोटी बेल चक चक चूचू, चले मिलकर चक चक चूचू, दोड़े पच्ची पे चक चूचू, गाए हम चक चक चूचू, मस्ती करें चक चक चूचू, सोर से गाएं चक चूचू, चक चूचू, चक चक चुचु चक चुचु चक चुचु चक चुचु अब रात हो चुकी है इस हिसाब से तो टिटी पो को आज शाम तक वापस आ जाना चाहिए था कहीं कहीं के टीटी पो हेलो मिस्टर हर्ब मैंने कर दिखाया सुआ गया तुम्हारा तुमसे बात नहीं हो पा रहे थी मुझे चिंता हो गई कुछ गलवड़ी हो गई थी शायद रेद की तूफान में मेरा रेडियो खराब हो गया था ओ टीटी पो यह मुसीबत बन सकता था तुम बहुत धग गये होगे जा थोड़ी देर आवाम कर लो ठीक है गुड़नाइट मिस्टर हब गुड़नाइट तिटेपो तुम जुरक्षित बापस आ गया है से में क्या कहा उसने शायद उसने कहा कि टी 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 डू आ गया टी टी पो वापस आ गया है सच मेंतिism ए हुआ हो दोस्तों, तुम अब तक जाब क्यू रही हो? क्योंकि हम सबको तुमारे चिंता हो रही थी. हम बहुत खुश है कि तुम वापस आ गए. तिटी बो! मुझने माफ करदो, नहाने जाते समय मैं तुमारा रास्ता रोकता था. जी से. मैं बहुत खुश हो कि तुम सही सलामत वापस आ गए मुझे लगा कि मैं तुमसे दुबारा मिल नहीं पाऊंगा क्योंकि तुम्हें ड्रैगन ने खा लिया था मैं बहुत परेशान था ड्रैगन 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 सच में नहीं होते कितने बुद्ध हो तुम दीज है तुम भी क्या-क्या सोचकर बैठ जाते हो तुम्हें पता पता ही ब्रैगन नहीं होते मैं ठक गया हूं सोने जा रहा हूं तीटीपो क्या मैं भी तुम्हारे साथ चलूं कम्रे इतने बड़ी नहीं है कि दो रेलकाडिया सो सके मुझे पता है लेकि शाद मैं अंदर चला जाओं मैं सिखुड कर अंदर चला जाओंगा चूचू शेहर के दोस्तों ने टीटीपो का जबरदस्त स्वागत किया गुड़ नाइट छोटी रेलकाडियों लंबी यात्रा चूचू शेहर में एक नई सुभाए लेकिन लगता है कि टीटीपो के अभी तक आँख नहीं खुली है टीटीपो टीटीपो तुमारी शिफ्ट का समय हो गया है टीटीपो जी अभी आया आज देर से नीद खुली विक्स विक्स नाम है फेक्स लिफ्ट लिफ्ट गड मारिन लेत है नहीं नहीं तो भूली काया क्या करूं बहुत देर हो गई गुड मॉनिंग टीजल गुड मॉनिंग तुम्हारी नींद भी देर से खुली हां नहीं मेरा मतलब मैं ऐसा नहीं कहूंगा मैं जरा जल्दी में हूँ अहां टीजल मुझे भी नहाने जाना है अगर सोगे तो खोगे माफ करना एक मिलिट मतलब तुम्हारी आखरी बारी विचारा टीटीपो गलत बात है टीटीपो को देर हो ही गई गुड़ मॉनिंग मिस्टर हब तो आखिरकार तुम आई गए टीटीपो काफी देर कर दी आज अब जल्दी से जाओ बार में मिलता हूं मिस्टर हब ठीक है त्यान से जाना अगले दिन के शुरुवात टीटीपो टीटीपो काम पर जाने के समय हो गया है जल्दी उठो फिर से देर से नीन खुली जल्दी से तैयार होना होगा हाँ एक खुला हुआ है टीजल बिचारा टीटीपो आज पिर मेरे पीछे है हेलो मिस्टर हब टीटीपो आज फिर देर से आये हो तुम तुम्हें जल्दी सोकर उठना चाहिए ऐसे काम नहीं चलेगा अगर तुम देर तक सोगे तो मुझे तुम्हें उठाना पड़ेगा मिस्टर हब ने टीटीपो को प्यार से समझाया जल्दी उठने के लिए अब मैं चलता हूँ मिस्टर हब ठीक है ध्यान से जाना ओ ये तो δीजल है सबसे तकड़ा डीजल तुमने तो मुझे डराहि दिया तुम्हारी वजे से मिस्टर हब से इतनी बाते सुननी पड़ी उसमें मैं जल्दी होठा ना सारी तीटीपोäg अब मैं तुमसे कभी बात नहीं करूँगा. क्या? टीटी पो. वो नाराज हो गया. पर मैं भी अपनी जगाट ठीक हूँ. कई दिन हो गए, टीटी पो और डीजल की आपस में कोई बात नहीं होई. वाँ! वाँ! अब? कितना पेज़ा लग रहा है. मौसम भी बहुत अच्छा है. घूमने जाने का मज़ा ही अलग होता है. है न दोस्तों? अगले दिन, काम पूरा करने के बाद टीटी पो वापस चूचू उटाओन आ गया. मेरा काम पूरा हो गया. शाबाश. टीटी पो, अच्छा है, तुम वापस आ गये. सुनो, कल तुम्हें पट्रिया टेस्ट करने ले जाना है, हाँ, मैं कल जाओंगा, फिर कुछ दिनों के बाद वापस आओंगा. कल तुम्हें लंबा सफर करना है, तो इसलिए जाकर आराम कर लो टीटी पो. ठीक है, मैं जाता हूँ. गुड़ नाइट, मिस्टर हब. गुड़ नाइट. सोने चलते हैं. हाँ. शायद डीजल अब तक नहीं आया. गुड़ नाइट, एरिक, टिटी पो. आराम से सोना. क्या जाने से पहले डीजल से दोस्ती कर लो? डीजल को अब तक वापस आजाना चाहिए था. लो, आ गया वो. मैं आ गया. शाबाश डीजल. तुम ठक गये होगे. जाओ, अब सो जाओ. ठीक है. मिस्टर हर्ब, क्या टीटी पो भी वापस आ गया? हाँ, टीटी पो कुछी देर पहले वापस आया है. ठीक है. तो मैं भी चलता हूँ आब. ठीक है. गुड़ नाइट. क्या मैं टीटी पो से मिल लूँ? पर शायद वो सोच चुका होगा. चैलो, मैं उसे नहीं जगाता हूँ. फिर वो सुभा आ ही गई जब टीटी पो को लंबी यात्रा के टेस्ट के लिए जाना है. टीटी पो, तुम सब यहां क्या कर रही हो? हम तुम से मिलने आये हैं और गुड़ लख बोलने. क्यूंकि तुम बहुत दूर जा रहे हो. ध्यान से जाना टीटी पो. सबका शुक्रिया, लेकिन वो डीजिल कहां है? अरे हाँ, वो तो दिखा ही नहीं दिया. जल्बी जाके वापस आओ, नए-नए बाते हमें बताओ. और हमें नए-नए किस से सुनाओ? जरूर, तुम्हें सब कुछ बताऊंगा, वापस आकर मिलता हूँ. सेटर, टी-टी पो. अच्छा लग रहा है तुम्हें, लेकिन डर्बी लग रहा है. तुम कर लोगे, चिंता मत करो. ठीक है, डिब्बे लगा ले हम. अब तुम तईयार हो. शुक्रिया, अब मैं चलता हूँ. ध्यान रखना. ठीक है. गुड मॉर्निंग, मिस्टर हर्ब. ओ, आगे तुम. ट्रिप पर जाने के लिए तयार हो. हाँ, अच्छा ये बताए, क्या डीजल काम पर गया? अफसोस है, तुम इससे मिल नहीं पाए. वो भी तुम्हारे बारे में पूछ रहा था. क्या कोई परेशानी है, टीटीपो? नहीं, कुछ भी नहीं. आप चिंता मत कीजिए. ठीक है, अपना ध्यान रखना तुम. जरूर रखूँगा. वापस आकर मिलता हूँ. कोई परेशानी हो, तुम मुझे बता देना. ठीक है. टीटीपो, टीटीपो. टीटीपो. आज कहां जा रहे हो तुम? इस बार मैं दूर जा रहा हूँ. सफर बहुत लंबा है. लंबा सफर. फिर तुम मजे करोगे तुम. वापस आकर मिलता हूँ. बिल्कुल. जल्दी मिलेंगे हम. ओ, ये तो टीजल है. क्या उसे बता दू, कुछ दिनों के लिए जा रहा हूँ? अरे नहीं. हमारे रास्ते ही अलग-अलग हो गए. और टीटी-पोको डीजल से मिले बिना ही जाना पड़ा. चलो, चले. लोडेंग और रख रहा हूँ. समान रख दिया, डीजल. अब तुम जा सकते हो. ठीक है. शुक्रिया, क्रेनी. अजीब बात है. मैंने डीजल को कभी भी इतना उदास नहीं देखा. डीजल! ओ? हलो! टायो, तुम यहाँ? आज सुबह अचानक मुझे टीटी-पो मिला. अर अब देखो, तुम मिल गए. अच्छा, टीटी-पो से मिले तुम? हाँ, उसने कहा वो बहुत दूर जा रहा है. दूर जा रहा है वो? डीजल, क्या हुआ? उसने तुम्हें नहीं बताया कि वो जा रहा है? नहीं, बताया था. मुझे दूसरी तरफ जाना है. फिर मिलेंगे डीजल. गुद्बाई, टायो. कल रात को अगर मुझे पता होता, तो मैं उसे जगा देता. ठीटी पो. हाँ, हेलो मिस्टर हब. मौसम विभाग ने बताया है कि वहां मौसम खराब रहेगा. अभी कैसा है? बढ़िया, अब तक तो अच्छा है. चलो, अच्छा है. कहीं रास्ते में जबगियां लेते हुए तो नहीं जा रहे है? बिल्कुल नहीं. चिंता मत कीजिए, मिस्टर हब. ध्यान डखना. अगर कोई परिशानी हो, तो मुझे बताना. मुझे तुम पर विश्वास है. जी, मिस्टर हब. कितनी गर्मी है. एक के बाद एक रेत के पहाड़ आ रहे हैं. जीजल? लगता तो डीजल ही है. शायद वही है. जीजल, तुम यहाँ क्या कर रही हो? जीजल! रुक जाओ! यह क्या हो रहा है? वो उड़ कैसे रहा है? रेगिस्तान की गर्मी, टीटी पो पर अपना असर दिखा रही है. वो क्या है? कुछ सिखाई नहीं दे रहा है. मिस्टर हब! मिस्टर हब! क्या बात है, टीटी पो? मैं रेत के तूफान में फंच गया हूँ. रेत का तूफान जल्दी से जल्दी वहाँ से बाहर निकलो. चीक है, समझ करा. पर मुझे आगे कुछ सिखाई नहीं दे रहा. क्योंकि तूफान बहुत ने हैं? टीटी पो? टीटी पो? मिस्टर हब! मेरा सपन तूट गया. अब मैं क्या करूँ? टीटी पो रेत के जबर्दस तूफान में फस गया है. हिम्मत से काम लेना टीटी पो. टीटी पो का पहला रास्ता. हर सुभा, चूचू शेहर से रेल गारियां अपने काम के लिए निकलती हैं. एरिक अपनी शिफ्ट पर है. सिंग सिंग जा चुकी है. और अब अब बारी है डीजल की. डीजल? हाँ, मैं जाने के लिए त्यार हूँ. तुम जा सकते हो. हमेशा की तरह सावधान रहना? मैं सावधान रहूँगा, मिस्टर हब. अब बारी है बूम बूम की. बूम बूम. यह नहीं है. आखिर है कहाँ? बात बढ़िया लिफ्ट. तैंक्स. जी मिस्टर हग. बूम बूम का मुझे कुछ पता नहीं चल पा रहा है. क्या तुम इसकी लोकेशन ढूणने में मेरी मदद करोगे? जरूर, क्यों नहीं? तुम तैयार हो. मैं तो हमेशा तैयार रहता हूँ. जब एक रस्टूटे तो आए, मिस्टर बूम. और उसका साथ ही लिफ-लिफ. भास दए, प्यारे. बदद को पुकारे. एक जादा हो या थोड़ी, उससे ठीक करे जोड़ी. तो चलें. जीनी. गुड़ मॉर्नें. गुड़ मॉर्नें, चिचीपो. काम पे जा रही हो? हाँ, मैं काम पर जा रही हूँ. वाँ, काश मैं भी ऐसा कर पाता. तुम भी चल्दी काम करने लगोगे. अब मुझे चलना चाहिए. बाई, मज़े करना. शाम को मिलेंगे. ठीक है. पता नहीं मुझे मेरा पहला रास्ता कब मिलेगा. अब सब ठीक है. सेटा. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग, जीनी. यात्रियों के लिए दबे तयार हैं. इन्हें जोड़ कर जा सकती हो तुम. मैं तुम्हारे लिए जगा छोड़ देता हूँ. ठीक है. हाँ, शिरू करते हैं. तुम्हारा शुक्रिया, सेटा. यार वेल्कम. अपना खियाल रखना. पाई. मिस्टर हब. ओ, फेक्स. बुम्बुम का कुछ पता लगा? हाँ, मिल तो गया है, लेकिन… कुछ गड़बर है क्या? ठीक हो ना तुम. बुम्बुम पड़री से उतर कर किनारे पर गिर गया है. ओ, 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 ज्यादा चोड़ तो है, उसे ज्यादा चोट नहीं लगी है. फिक्स, तुम बुम्बुम को ठीक कराने के लिए ले जाओ. मैं ले जाता हूँ, मिस्टर हब. अब मुझे उसकी जगें किसी दूसरे को भेजना पड़ेगा. मिस्टर हब. ओ, हलो, जीनी. हेलो, मिस्टर हब. अच्छा हुआ तुम बुम बुम आज अपने रूट पर नहीं जा सकता, तो क्या तुम उसकी जगे जा सकती हो? मैं माफी चाहती हूँ, मैं पूरा दिन काम कर रही हूँ. अरे हाँ, मैं भूल गया था, लेकिन फिर कौन? मैं बताओ, कैसा रहेगा टिटी पो? टिटी पो, पता नहीं अभी टिटी पो, मिस्टर होग, जल्दी से कंट्रोल रूम में पहुचाओ, ठीक है, मैं आ गया, तो तुम आ गये, आप मुझ से मिलना चाहते थे, टिटी पो, क्या तुम आज एक रूट पर जा सकते हो? मैं एक रूट पर? हाँ, मैं बिलकु जा सकता हूँ, शाबाश, तुम पर विश्वास कर रहा हूँ, जल्दी से डिपो जाओ, आपने साथ डिब्बे लगवाओ, और फॉरण निकल पड़ो, जी सेर, हेलो, तो तुम होना नई रेल, हाँ, मैं हूँ दिटी पो, मेरा नाम है सेटर, मैं इस डिपो में रेल गाड़ी के सभी डिब्बे जोड़ता हूँ, अरे वा, तुमसे मिलकर अच्छा लगा, मैंने सुना ये तुम्हारा पहला दिन है, मुर्बारक बाद, तुम्हारे पीछे मैंने डब्बे लगा दिये हैं, हाँ, शुक्रिया, हाँ, ठीक है, मैं पूरी तरह से तैयार हूँ, शाबाश, अब तुम निकल पड़ो, जी सर, अपना अच्छे से ध्यान रखना, टीटीपो, शुक्रिया, सेटर, छोटा टीटीपो अपने पहले रूट पर चल पड़ा, सुरक्षित सफर करना, टीटीपो, जी, बिलकुल, शुक्रिया, मिस्टर हर्ब, उम्मीद है, सब ठीक रहेगा, टीटीपो, टीटीपो, टीटीपो अपने यात्रियों को लेने के लिए स्टेशन की तरफ तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन लगता है वो देर से पहुँचेगा, अब हम तैयार है, चलो, चले, मुझे जल्दी करनी होगी, ओ, आगी मोड है, ओ, मोड पर तेज चलना खतरनाक होता है, इसलिए टीटीपो ने अपनी रफतार कम कर दी, ओ, तेज चलना होगा, मैं देर से बिल्कुल नहीं पहुँच सकता, ओ, अरे, ये तो एरिक है, हेलो एरिक, ओ, टीटीपो, क्या ये तुम्हारा पहला रूट है, हाँ, काश बाते कर पाता लेकिन अभी जाना है, ओ, ये इतनी तेज क्यों जा रहा, हाँ, ओ, ये तो पुल है, मुझे पता है, फुल पर धीरे चलना चाहिए, लेकिन कोई और चारा नहीं, मैं जल्दी में हूँ, मेर किताब, चलो चले, मैंने कर दिखाया, और मैं तेर से भी नहीं पहुंचा, हम स्टेशन पर पहुंच गए, बहुत ही बुरा सफर था, यहाँ टीटी पो खुश हो रहा था, लेकिन उसके यादरी उससे नाराज़ थे, मेरा पहला रास्ता अच्छा रहा, अब वक्त है घर जाने का, मिस्टर हब, मैं वापस आ गया, हम फिर मिल गए, आज का सफर कैसा रहा, मैं बिल्कुल सही समय पर स्टेशन पहुंच गया, एक बात बताओ, टीटी पो, जी, तुम भूल गए थे, कि पुल पर तेज स्पीड से नहीं चलना चाहिए, ओ, नहीं, लेकिन मैं नहीं चाहता था, यात्रियों को तेर हो जाए, इसलिए मैं थोड़ा तेज चला, जी, नहीं, चलो, मैं तुम्हें बता देता हूँ, जो रूट मैंने तुम्हें दिया, वो असल में बूम बूम रेल का था, ओ, दुनिया के सबसे अच्छी ट्रेन, बूम बूम, लेकिन आज सुबहा जब वो पट्री के एक घुमाव पर पहुंचा, मैं धीरे नहीं होंगा बिल्कुल नहीं, वो धीमा नहीं हुआ और तेज ही चलता रहा, और पट्री से उतर गया, मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, इसलिए मैंने तुम्हें भेजा मुझे सोच समझ कर फैसला करना चाहिए था, माफ कर दीजिए उदास मत हो, पहले दिन हर रेल से कोई न कोई गलती होती है जानता हूँ मैं वापस आ गई हाई चिटी पो हेलो जीनी तो कैसा रहा तुमारा दिन? वह देखते हुए कि इसका पहला रूट था, मुझे लगता इसने काफी अच्छा किया मा, बहुत बढ़िया टिटी पो ओ, शुक्रिया टिटी पो, आज तुमने बहुत काम किया, उम्मीध है आगे भी ऐसे ही करते रहोगे क्या, इसका मतलब मैं आगे काम कर सकता हूँ? हाँ, बिलकल, और तुम अपने रूट पर हर रोज प्रैक्टिस करोगे मैं बादा करता हूँ अपने को टिटी पो बाई बाई मिस्टर हब आराम करो छोटी रेल गारियां अपने डब्बे अलग करने के लिए डीपो पर पहुंची अच्छा टीटी पो तुम्हें आज डर नहीं लगा सच कहूं मेरे पहिये काप रहे थे मुझे भी डर लगा था लेकिन सब ठीक हो गया ठीक कहा जी निल शुक्रिया दोस्तों छोटी रेल गारियों का काम पूरा हो चुका है और अब समय है घर जाने का गुड़ नाइट टीटी पो कल सोबा मिलते हैं ठीक है गुड़ नाइट एरिक घर से अच्छी कोई जगए नहीं ठीटी पो आज अपने पहले सफर पर गया बहुत बढ़िया ठीटी पो कर दो